हेलो फ्रेंड्स, मैं Jashmin Ara स्वागत करती हूँ आपके अपने ही YouTube channel fitandfine पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान खीरा खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिला को कुछ भी खाने पीने से पहले हज़ार बार सोचना पड़ता है कि हम क्या खाएं क्या नहीं, क्या खाएं कि जिससे हमारे घर में पल रहे बेबी को कोई भी किसी भी प्रकार की कोई हानि ना हो। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हो कि आपके घर में पल रहा बेबी एकदम सेफ हो, सुरक्षित हो, तो आप हमारे इस वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने हुए रहिएगा। क्योंकि फ्रेंड्स, बहुत सी महिलाएँ कंफ्यूज रहती है कि प्रेगनेंसी के दौरान क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो फिर आइए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान खीरा खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। बट फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप वीडियो को कहीं से भी और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को एकदम शुरू से लास्ट तक बिना स्किप किए ज़रूर देखिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, साथ ही साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाक से सब्सक्राइब करके बेल आइकन का जो बटन है उसे दबा दीजिए, ताकि हमारी हर एक नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो आपको सबसे पहले मिल जाए और आप कोई भी वीडियो मिस ना करो। तो फिर चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर प्रेग्नेंट महिला खीरा खाती है तो इससे उनको क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिला को सबसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, क्योंकि फ्रेंड्स अगर प्रेग्नेंट महिला के शरीर में पानी बरकरार बनी हुई रहती है तो प्रेगनेंसी के दौरान उनको कोई भी परेशानी या फिर दिक्कत उतना नहीं होता है। इसलिए फ्रेंड्स, आप प्रेगनेंसी के दौरान खीरा ज़रूर खाएं, क्योंकि फ्रेंड्स खीरा में 95% तक पानी पाया जाता है और पानी प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिला के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। और जैसे कि फ्रेंड्स अभी अभी मैंने बताया कि प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिला को पानी की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो फ्रेंड्स, ऐसे में अगर आप खीरा खाती हो तो इससे क्या होता है कि आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होती है। सो फ्रेंड्स, अगर आप चाहती हो कि प्रेगनेंसी के दौरान आपको पानी की कमी जैसी कोई भी समस्या का सामना करना ना पड़े तो फ्रेंड्स आप प्रेगनेंसी के दौरान खीरा ज़रूर खाएं। फ्रेंड्स, खीरा में vitamin C, vitamin B, fibre, carbohydrate, potassium, magnesium आदि पाए जाते हैं, जो कि फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिला के लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान अगर प्रेग्नेंट महिला खीरा खाती है फ्रेंड्स, तो इससे उनको जो कब्ज, एसिडिटी जैसी समस्या होती है उससे उनको राहत मिलती है। क्योंकि फ्रेंड्स ये अभी अभी जैसे कि मैंने बताया कि खीरा में फाइबर पाए जाते हैं और फ्रेंड्स, फाइबर प्रेगनेंसी के दौरान प्रेग्नेंट महिला के लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स फाइबर आपको प्रेगनेंसी के दौरान कब्ज, एसिडिटी जैसी जो भी प्रॉब्लम होती है इससे आपको प्रोटेक्ट करता है, इससे बचा के रखता है। सो फ्रेंड्स, अगर आप चाहती हो कि प्रेगनेंसी में आपको कब्ज, एसिडिटी जैसी कोई भी समस्या ना हो तो फ्रेंड्स आप प्रेगनेंसी के दौरान खीरा ज़रूर खाएं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो के एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जल्द ही मिलेंगे ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाली एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए शुक्रिया, थैंक यू।